आज इस वीडियो में हम बात करेंगे friction पे, तीन अलग अलग तरह के friction. उसके लिए हमने तीन अलग अलग एग्जाम्पल कंसीडर किया है। बेहतर होगा अगर हर एक एग्जाम्पल में आप अपने आप को उस सिचुएशन में रखें तो बेहतर फील आएगा। तो पहला सिचुएशन, पहला एग्जाम्पल, मान ले आप एक बड़ा सा ब्लॉक को, मान ले एक बड़ा सा बॉक्स को आप धकेल रहे हैं, लेकिन ये बॉक्स मूव नहीं कर रहा है। पर ऐसा तो होना नहीं चाहिए। अगर आप सर्टेन अमाउंट ऑफ फोर्स इसमें अप्लाई कर रहे हैं, कुछ भी फोर्स हो, तो इसका जो भी मास है, मान ले इसका मास m है, तो इसमें तो एक एक्सेलरेशन क्रिएट होना चाहिए। According to Newton second law, that acceleration is equal to force divided by mass. लेकिन ये मूव नहीं कर रहा है, इसमें एक्सेलरेशन जीरो हो जा रहा है। ऐसा क्यों? फोर्स एग्जिस्ट कर रहा है, फोर्स डिवाइडेड बाय मास जो है वो एक्सेलरेशन होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। अब अगर आप दूसरे एग्जाम्पल को कंसीडर करें तो यहां एक आदमी स्की कर रहा है। मान ले एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है ये, आप इसे फील करने का कोशिश करें, आप सोचे कि आप स्की कर रहे हैं। मान ले एक बिल्कुल हॉरिजॉन्टल सरफेस है, इंक्लाइंड सरफेस नहीं है, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस है, और आपको एक certain amount of initial speed, that mean आपके दोस्त ने आपको धकेल दिया, उससे क्या हुआ, आपको एक इनिशियल स्पीड मिल गया। अब उस स्पीड से आप आगे बढ़ने लगे, लेकिन धीरे धीरे आपका स्पीड जो है ये स्पीड कम होते जाएगा और एक वक्त आएगा कुछ दूर बाद जाके आप रुक जाएंगे। ऐसा क्यों हो रहा? हमें पता है न्यूटन के फर्स्ट लॉ से कि एक बॉडी स्ट्रेट लाइन में कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करता है जब तक कि उसमें बाहर से कोई फोर्स अप्लाई ना किया जाए। हां बिल्कुल, यहां पर एरियल ड्रैग हो रहा है, एयर आपको रेजिस्ट कर रहा है, लेकिन वो कितना ज्यादा होगा, वो बहुत ज्यादा नहीं है। That mean कुछ और भी यहां पर एक्ट कर रहा है जो कि आपके मोशन को रेजिस्ट कर रहा है या फिर कहें आपको आपके मोशन को रोक रहा है। अब तीसरे एग्जाम्पल को कंसीडर करें। मान ले कि एक व्हील है, एक चक्का है जो कि घूम रहा है। आपने इसे रोल करवाया और रोल करवा के छोड़ दिया, हॉरिजॉन्टल सरफेस में छोड़ दिया। आप देखेंगे कि इसका स्पीड धीरे धीरे घटते जाएगा। ऐसा क्यों हो रहा? हां, भले ही एरियल ड्रैग है, लेकिन कुछ और भी मुद्दे हैं जो यहां पर काम कर रहे हैं। तो इसका स्पीड क्यों कम हो रहा है? जरूर बाहर से कोई ना कोई फोर्स इस पे एक्ट हो रहा है।
तो इन तीनों केसेस में जो फोर्स एक्ट हो रहा है उसी को हम कहते हैं friction. Friction एक्ट होता है दो सरफेसेस के बाउंड्री में। जो दो सरफेसेस कांटेक्ट में होते हैं उन दोनों के बाउंड्री में, या फिर कहें उनका जो रीजन ऑफ कांटेक्ट है वहां पर एक्ट करता है। तो पहला एग्जाम्पल जो था इसमें ये जो था रुका हुआ था, रेस्ट में था। ये कौन? ये ऑब्जेक्ट, और इसमें friction एक्ट हो रहा था। तो इस तरह के friction को हम कहते हैं static friction, static friction. अब दूसरे एग्जाम्पल में ये स्लाइड कर रहा था, तो इस तरह के friction को जो एक्ट हो रहा है यहां पर, इसे हम कहते हैं sliding friction. इसका और एक नाम है, sliding friction के जगह आप kinetic friction भी कह सकते हैं। सो sliding या kinetic friction. तीसरे एग्जाम्पल में ये जो है ये व्हील ये रोल कर रहा था, तो इस तरह के friction को हम कहते हैं rolling friction, rolling friction. अब ये एक्ट कहां पर कर रहा है? जैसे कि हमने बात किया, ये दो सरफेसेस के जो रीजन ऑफ कांटेक्ट होता है वहां पर एक्ट करता है। तो यहां पर ये मान ले कि ये जो सरफेस है, ये नीचे वाला सरफेस है, तो ये जो एक्ट करेगा ये फ्रिक्शनल फोर्स ये इस रीजन में एक्ट करेगा। ये जो बड़ा सा बॉक्स है जहां पर ये जमीन के साथ कांटेक्ट में है उस रीजन पे एक्ट करेगा। तो यहां पर आपने जो फोर्स लगाया उसे कैंसिल कर रहा है फ्रिक्शनल फोर्स। सो यहां पर ये फ्रिक्शनल फोर्स इस फोर्स को, आपके लगाया हुआ फोर्स को कैंसिल कर दे रहा। तो नेट फोर्स अगर आप कंसीडर करें यहां पर इस केस में, क्योंकि ये रुका हुआ है, तो नेट फोर्स अगर आप कंसीडर करेंगे तो आप पाएंगे नेट फोर्स जीरो होगा। यहां इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड बराबर होगा। नेट फोर्स जीरो होने के कारण हम कहेंगे एक्सीलरेशन is equal to सिर्फ फोर्स नहीं बल्कि नेट फोर्स, और ये नेट फोर्स हो जाएगा जीरो, तो एक्सीलरेशन भी हो जाएगा जीरो। इसीलिए ये जो ब्लॉक है, ये बड़ा सा बक्सा या ब्लॉक जो भी हो, ये मूव नहीं करता है, रुका हुआ रहता है। दूसरे एग्जाम्पल में देखें, ये जो friction एक्ट करेगा वो इस रीजन में करेगा जहां पर कॉन्टैक्ट हुआ है, तो ये फ्रिक्शनल फोर्स इसे पीछे की तरफ ड्रैग करेगा। फ्रिक्शनल फोर्स मैं यहां आपको बता दूं कि ये रिलेटिव मोशन को अपोज करता है। हम आगे चल के देखेंगे कि इसका अगर आप मोशन देखें ये आगे की तरफ है तो friction इसे अपोज करेगा। friction कभी भी उसे हेल्प नहीं करेगा किसी के मोशन को, तब तो मजा आ जाता। फिर हम किसी ऑब्जेक्ट को स्लाइड करवा के छोड़ देते और friction अगर उसे धकेल के ले जाता तो फिर एक जगह से दूसरे जगह जाने का जो खर्चा होता वो तो हमारा बच जाता ना।
ऐसा होता तो ये यूनिवर्स के बेसिक रूल के खिलाफ हो जाता, law of conservation of energy के खिलाफ हो जाता। सो friction अपोज करता है। friction वो जो KINETIC एनर्जी होता है बॉडीज का, वो KINETIC एनर्जी को घटाता है और उसे हीट एनर्जी और बाकी साउंड एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। तीसरे केस में देखें, ये मान ले सरफेस है, ये सरफेस है जहां पर कि ये रोल करके आगे बढ़ रहा है, तो friction, चूंकि ये बॉडी आगे की तरफ मूव कर रहा है, तो friction इस पे कुछ ऐसा एक्ट करेगा कि इसके मोशन को घटाएगा, और friction इस पे आप कह सकते हैं कि friction इस पे पीछे की तरफ एक्ट कर रहा है। सो friction इसके मोशन को घटाएगा, इसके स्पीड को घटाएगा। अब थोड़ा एलाबोरेटली बात कर लेते हैं, थोड़े टेक्निकल चीजों को देख लेते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल हम कंसीडर करेंगे SLIDING FRICTION का। तो SLIDING FRICTION के लिए ये सेकंड वाले फिगर में देखें, सबसे पहले तो हमें कंसीडर करना होगा इस बॉडी पे ये जो सरफेस है, जिन दो सरफेसेस के बीच ये friction एक्ट कर रहा है, उन दो सरफेसेस के बीच जो फोर्स का एक्सचेंज है वो कितना है। सो, उसके लिए देखें, इस बॉडी पे एक ग्रेविटेशनल पुल एक्ट करेगा। सो एम जी, मान ले इसका जो मास है, इस बॉडी का मास वो m है। तो ये जो सरफेस है, नीचे वाला सरफेस है, ये इस पे अप्लाई करेगा एक नॉर्मल रिएक्शन, और चूंकि ये इस एक्सिस में, वर्टिकल एक्सिस में मूव नहीं कर सकता है, उसका एक्सेलरेशन भी नहीं हो सकता है वर्टिकल एक्सिस में, तो फिर वर्टिकल एक्सिस में नेट फोर्स जीरो होगा। तो हम कहेंगे यहां से कि ये जो आर है ये एम जी के बराबर है, इसका मैग्नीट्यूड एम जी के बराबर है। तो इस एक्सिस में, वर्टिकल एक्सिस में ये और ये कैंसिल हो जाएगा, आर और एम जी। अब ये जो friction होता है, ये friction ये प्रोपोर्शनल होता है इस नॉर्मल रिएक्शन पे। ये नॉर्मल रिएक्शन है क्या? ये बॉडी कुछ फोर्स इस पे एक्ट कर रहा है और ये उतना ही फोर्स वापस इस बॉडी को रिटर्न में दे रहा है। तो ये फोर्स का एक्सचेंज हो रहा उन दो बॉडीज में, जिन दो बॉडीज के सरफेस के बीच का जो friction है उसे हम कंसीडर कर रहे हैं। तो यहां पर अगर ये बॉडी इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो फिर friction जो यहां पर एक्ट करेगा, ऑब्वियस सी बात है ये पीछे की तरफ एक्ट करेगा। सो ये बॉडी मूव कर रहा आगे की तरफ, सो इस बॉडी को friction पीछे की तरफ खींचेगा। सो फ्रिक्शनल फोर्स यहां पर मान ले एफ एस, ये पीछे की तरफ होगा।
और ये जो एफ एस होता है, ये जो SLIDING FRICTION जो होता है, ये प्रोपोर्शनल होता है नॉर्मल रिएक्शन पे। तो जब हम इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाते हैं सो हम पाते हैं कि ये बराबर हो जाएगा एक कांस्टेंट, जिसे कि हम कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ SLIDING FRICTION. तो ये कांस्टेंट हो गया इनटू ये नॉर्मल रिएक्शन। ये जो कोएफिशिएंट ऑफ SLIDING FRICTION है ये डिपेंड करता है जिन दो सरफेसेस के बीच ये एक्ट कर रहा है। सो ये इसे हम कहते हैं coefficient of sliding friction, coefficient of sliding friction, जो कि डिपेंड करेगा अलग अलग सरफेसेस के नेचर पे। तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि किसी भी दो बॉडीज के लिए ये जो कोएफिशिएंट ऑफ SLIDING FRICTION है ये सेम है, ऐसा नहीं है। अलग अलग पेयर के लिए इसका वैल्यू अलग अलग होगा। जैसे कि मान ले अगर हम दो सरफेसेस कंसीडर करते हैं स्टील और स्टील, तो फिर इसका जो कोएफिशिएंट ऑफ SLIDING FRICTION होगा ये कुछ होगा। लेकिन अगर मान ले हम कॉपर और कॉपर को कंसीडर करते हैं, ये नीचे वाला सरफेस भी कॉपर और जो स्लाइड कर रहा वो भी कॉपर, तो फिर वहां पर जो कोएफिशिएंट ऑफ SLIDING FRICTION है उसका वैल्यू अलग होगा। तो ये डिपेंड करता है पेयर ऑफ सरफेसेस पे। सेम लॉजिक एप्लीकेबल होगा यहां भी। अगर ये कुछ फोर्स ग्रेविटेशनल पुल एक्सपीरियंस करे तो उतना ही नॉर्मल रिएक्शन सरफेस इस पे लगाएगा, ये एम जी के बराबर होगा। और इस केस में हम कहेंगे जो फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट कर रहा है, इसे जो पीछे की तरफ खींच रहा है, या फिर कहें इसके मोशन को जो रेजिस्ट कर रहा है, तो इसका मोशन मान ले इस डायरेक्शन में है, ये रोल करके आगे बढ़ रहा है, तो जो फ्रिक्शनल फोर्स होगा वो फ्रिक्शनल फोर्स जो पीछे की तरफ होगा, सो ROLLING FRICTION. यहां पर भी आप पाएंगे ये जो FRICTION होगा ROLLING FRICTION, ये प्रोपोर्शनल होगा नॉर्मल रिएक्शन पे। जब आप इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को रिप्लेस करेंगे इक्वालिटी साइन से, तो एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इंट्रोड्यूस करना होगा, जिसे कि हम कहते हैं coefficient of rolling friction. So ये बन गया इक्वेशन, और यहां पर ये है कोएफिशिएंट ऑफ ROLLING FRICTION. पिछले केस की तरह यहां भी हम कह सकते हैं कि ये जो FRICTION है या कोएफिशिएंट ऑफ FRICTION है, ये अलग अलग पेयर के लिए अलग अलग होता है।
अब ये जो static friction वाला एग्जाम्पल हम कंसीडर करने वाले हैं, इसमें थोड़ा ज्यादा अटेंशन चाहिए होगा, ये उतना आसान नहीं है। चलिए देखते हैं ऐसा क्यों है। तो यहां भी वही, यहां भी एम जी एक्ट करेगा नीचे की तरफ, यहां भी एक नॉर्मल रिएक्शन एक्ट करेगा ऊपर की तरफ, और हम कहेंगे नॉर्मल रिएक्शन एम जी के बराबर होगा, क्योंकि जब तक इस वर्टिकल एक्सिस में एक्सेलरेशन नहीं होगा तब तक आर का वैल्यू एम जी के वैल्यू के बराबर ही होगा। और मान ले कि हम इसे पुश कर रहे हैं, धकेल रहे हैं, इसमें मोशन नहीं होगा, क्योंकि जब तक ये रेस्ट में रहेगा तब तक ही हम उस friction को static friction कहेंगे। जैसे ही ये स्लाइड कर जाएगा वैसे ही जो friction एक्ट करेगा उसे हम sliding friction कहेंगे। तो हमने इस पे कुछ फोर्स अप्लाई किया, मान ले हमने फोर्स अप्लाई किया F, तो ये जो friction है, static friction है, ये उसे रोकेगा। सो ये पीछे की तरफ फोर्स एक्ट करेगा इस ब्लॉक पे, इस ब्लॉक को पीछे की तरफ धकेलेगा static friction. So F S static friction. लेकिन इसका मैग्नीट्यूड होगा किसके बराबर? तो इसे समझने के लिए आपको सबसे पहले यह समझना होगा कि ये जो है ये सेल्फ एडजस्टिंग होता है या सेल्फ एडजस्टेबल होता है। तो ये friction जो है static friction, ये सेल्फ एडजस्टेबल है, मतलब इसका वैल्यू घटता बढ़ता है, पर इसका जो मैक्सिमम वैल्यू है वो दो सरफेसेस के लिए कांस्टेंट होगा। तो यहां पर अगर आप static friction का मैक्सिमम वैल्यू को कंसीडर करें, मान ले मैं यहां मैक्सिमम वैल्यू की बात कर रहा हूं, तो मैं एफ एस मैक्स लिख देता हूं, F S max. So maximum static friction जो होगा ये प्रोपोर्शनल होगा नॉर्मल रिएक्शन के, और हर बार की तरह जब आप इसे हटाएंगे, इस साइन को, प्रोपोर्शनलिटी साइन को इक्वालिटी साइन से सब्सटीट्यूट करेंगे, तो एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इंट्रोड्यूस करना होगा आपको। सो, यहाँ कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी को हम कहते हैं coefficient of static friction. So इसके साथ हमें मल्टीप्लाई करना होगा आर, तो यहाँ पर यह है कोएफिशिएंट ऑफ static friction. ये जो कोएफिशिएंट है ये हर बार की तरह यहां भी हम कहेंगे कि ये अलग अलग पेयर ऑफ सरफेसेस के लिए इसका वैल्यू अलग अलग होगा। So coefficient of static friction इसे हम कहते हैं। पर ये तो हो गया इसका मैक्सिमम वैल्यू। इस केस में क्या होगा, मान ले इस केस में जो इसका मैक्सिमम वैल्यू है, मैं एग्जांपल कंसीडर कर रहा हूं, इस केस में इसका मैक्सिमम वैल्यू है मान ले टेन न्यूटन का।
जो नॉर्मल रिएक्शन है मान ले वो हंड्रेड न्यूटन का है और coefficient of static friction इन दो पेयर्स के लिए ये पॉइंट वन है। तो इस एग्जांपल के हिसाब से point one into hundred newton, तो हमें मिला टेन न्यूटन। टेन न्यूटन हो गया इसका मैक्सिमम कैपेसिटी। ये जस्ट एक एग्जांपल है। सो टेन न्यूटन हो गया इसका मैक्सिमम कैपेसिटी। अब अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं कुछ फोर्स, मान ले कि आपने पांच न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया, तो ये फ्रिक्शनल फोर्स यहां जो एक्ट कर रहा है ये कितना होगा? क्या ये टेन न्यूटन होगा? क्योंकि ये इसका मैक्सिमम एबिलिटी है। क्या ये टेन न्यूटन हो सकता है? आपने पांच न्यूटन का फोर्स से इस ब्लॉक को धकेला। अब अगर फ्रिक्शनल फोर्स पीछे की तरफ दस न्यूटन लग जाए, मान ले दस न्यूटन लग जाए, तो फिर नेट फोर्स पीछे की तरफ हो गया ना पांच न्यूटन, पांच न्यूटन आगे दस न्यूटन पीछे, तो नेट फोर्स पीछे की तरफ पांच न्यूटन हो गया, जिसके कारण कि ये पीछे की तरफ स्लाइड करने लगेगा। क्या कभी ऐसा हो सकता है आपने एक ब्लॉक को आगे की तरफ धकेला और friction के कारण वो पीछे की तरफ चलने लगे? ऐसा तो नहीं हो सकता है। तो इस केस में ये जो फ्रिक्शनल फोर्स होगा ये बराबर होगा पांच न्यूटन के, ये इसके बराबर होगा। इस फ्रिक्शनल फोर्स को इसे सिर्फ कैंसिल करना है और इस ब्लॉक को रोके रखना है वहां पर। सिमिलरली अब मान ले कि आप जो फोर्स लगा रहे हैं ये फोर्स अब पांच न्यूटन का नहीं है बल्कि ये अब आठ न्यूटन का है। तो इसका जो मैक्सिमम एबिलिटी है वो तो टेन न्यूटन का है, तो अब भी ये इस आठ न्यूटन को कैंसिल कर सकता है। इसका एबिलिटी अब भी है आठ न्यूटन फ्रिक्शनल फोर्स क्रिएट करने का, तो ये अब भी उसे कैंसिल करने के लिए आठ न्यूटन का फोर्स बनाएगा ये friction. लेकिन मान ले कि हमने फोर्स अब अप्लाई कर दिया इस पे बारह न्यूटन, बारह न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर दिया। अब क्या होगा? इसका तो मैक्सिमम एबिलिटी बारह न्यूटन नहीं है, ये तो मैक्सिमम टेन न्यूटन क्रिएट कर सकता है और हमने लगा दिया बारह न्यूटन। तो होगा क्या, ये बारह न्यूटन तो बना नहीं सकता, ये कुछ फोर्स अप्लाई करेगा। जब तक हमने दस न्यूटन अप्लाई किया था, मान ले हम दस न्यूटन अप्लाई कर रहे हैं, जब तक हमने दस न्यूटन अप्लाई किया था इसने दस न्यूटन बना के दिया था और उसे रोक दिया था। लेकिन जैसे ही हमने दस न्यूटन को एक्सीड कर दिया और ये बढ़ गया दस न्यूटन से, वैसे ही ये स्लाइड कर जाएगा और जैसे ही ये स्लाइड कर जाएगा हम इस सिचुएशन को और कंसीडर करेंगे ही नहीं, अब हम इस सिचुएशन को कंसीडर करेंगे, क्योंकि वहां तब static friction और एक्ट नहीं करेगा, sliding friction एक्ट करेगा। आप कहेंगे मटेरियल तो वही है, यहां जो सरफेस है और यहां जो बॉडी स्लाइड कर रहा है वो दो तो सेम है, वो तो बदल नहीं रहा ना। स्लाइड करने से ऐसा तो नहीं कि ये लकड़ी लोहा बन जाएगा या फिर ये जो नीचे का कंक्रीट है ये कॉपर बन जाएगा, ऐसा तो नहीं है। पेयर ऑफ सरफेसेस तो वही है।
तो फिर क्या फर्क पड़ता है हम static friction कंसीडर करें या sliding friction कंसीडर करें? friction तो दो पेयर पे डिपेंड करेगा और उसके नॉर्मल रिएक्शन पे डिपेंड करेगा। नॉर्मल रिएक्शन मास पे डिपेंड करेगा, इस बॉडी के मास तो सेम रहेगा। होगा क्या फिर? यहां मैं आपको बता दूं, किसी भी दो सरफेसेस के लिए static friction और sliding friction या फिर कहें KINETIC friction, इन दोनों का वैल्यू सेम नहीं होता है। यहां आप ये जान लें कि जो कोएफिशिएंट ऑफ static friction होता है, हम किसी भी दो पेयर ऑफ सरफेसेस के लिए कंसीडर कर रहे हैं, इससे कम होता है कोएफिशिएंट ऑफ KINETIC friction और उससे भी कम होता है कोएफिशिएंट ऑफ rolling friction. ऐसा क्यों होता है, इस पे हम आगे की किसी वीडियो पे बात करेंगे। फिलहाल तो हम ये जान के रखेंगे कि कोएफिशिएंट ऑफ static friction सबसे ज्यादा होता है दो पेयर ऑफ सरफेसेस के लिए और कोएफिशिएंट ऑफ rolling friction सबसे कम होता है और बीच में होता है कोएफिशिएंट ऑफ KINETIC या sliding friction. अब चूंकि कोएफिशिएंट ऑफ rolling friction सबसे कम होता है, इसीलिए हम बॉल बेयरिंग यूज करते हैं। बॉल बेयरिंग में होता क्या है, रोल करता है, अंदर जो बॉल्स रहते हैं वो रोल करता है, तो वहां पर sliding friction या KINETIC friction एक्ट नहीं करता है, बल्कि वहां पर एक्ट करता है rolling friction, जिसका की वैल्यू सबसे कम है। तो चलिए कुछ और फैक्ट्स पे बात कर लेते हैं। जैसे कि अगर आप यहां इक्वेशंस को देखें, friction के इक्वेशन को, तो आप ये पाएंगे इन तीनों केसेस में ये डिपेंड करता है सिर्फ नॉर्मल रिएक्शन पे। ये जो सरफेस एरिया कांटेक्ट में है उस पर डिपेंड नहीं करता है। जैसे कि यहां पर ये जो कांटेक्ट में सरफेस एरिया है इस पे डिपेंड नहीं करेगा friction, यहां भी डिपेंड नहीं करेगा और यहां भी डिपेंड नहीं करेगा। ये सिर्फ डिपेंड करता है उसके कोएफिशिएंट पे, कोएफिशिएंट ऑफ friction पे और जो नॉर्मल रिएक्शन है उस पे। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। सो, जो friction है, ये friction ये डिपेंड नहीं करता है किस पे, एरिया पे, area of contact, area of contact. तो फिगर से इसे समझ लिया जाए तो मान ले यहां पर ये दो ब्लॉक सेम ब्लॉक्स हैं, सेम मास का सेम मटेरियल का ब्लॉक है। एक को हमने ऐसा रखा कि दूसरे से जो सरफेस एरिया है, कांटेक्ट में जो सरफेस एरिया है, ये सरफेस एरिया ज्यादा है और इस केस में, दूसरे केस में ये कांटेक्ट का सरफेस एरिया ये बहुत कम है।
लेकिन मटेरियल सेम है, मटेरियल सेम है, इसका मतलब कोएफिशिएंट ऑफ friction जो है दोनों ही केस में सेम है। तो मान ले ये स्लाइड कर रहा है, ये स्लाइड कर रहा है, ये आगे की तरफ बढ़ रहा है, तो जो फ्रिक्शनल फोर्स होगा इस केस में, जो sliding friction होगा या जो KINETIC friction होगा, सो एफ के KINETIC friction और इस केस में F K that mean kinetic friction, दोनों ही केस में ये फ्रिक्शनल फोर्स जो है ये बराबर होगा कोएफिशिएंट ऑफ KINETIC friction, जो कि दोनों ही केस में बराबर होगा। मटेरियल जो पेयर ऑफ मटेरियल है या पेयर ऑफ सरफेसेस है वो तो सेम है, इनटू नॉर्मल रिएक्शन के। तो इस केस में जो नॉर्मल रिएक्शन होगा वो नॉर्मल रिएक्शन एम जी के बराबर होगा, दोनों तो सेम मास का है, सेम मटेरियल है, तो यहां भी नॉर्मल रिएक्शन एम जी के बराबर होगा। सो ये भी बराबर होगा इसके, और इस केस में भी जो KINETIC friction है ये बराबर होगा एग्जैक्टली सेम अमाउंट के। तो ये दोनों बिल्कुल इक्वल होंगे। ये डिपेंड नहीं करता है सरफेस एरिया पे जो कांटेक्ट में है, ये सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है पेयर ऑफ मीडिया पे और नॉर्मल रिएक्शन पे। अब एक और मुद्दा वो ये कि ये जो friction है, friction, इससे पहले हमने इस पे बात किया है, friction ये रिलेटिव मोशन को अपोज करता है। तो friction अपोजेज रिलेटिव मोशन। चलिए देख लेते हैं इसका मतलब क्या है, एग्जैक्ट मीनिंग क्या है। मतलब ये कोशिश करता है रिलेटिव मोशन को रिड्यूस करने का। सो friction हम कह सकते हैं अपोजेस के जगह ट्राइज टू रिड्यूस, ये घटाने का कोशिश करता है किसे, रिलेटिव मोशन को। तो देख लेते हैं फिगर्स के साथ इसे समझने का कोशिश करते हैं। अब यहां पर कंसीडर करें एक ब्लॉक है जो कि नीचे एक फ्लैट सा बेस के ऊपर मूव कर रहा है। तो यहां पर मान लेते हैं कि ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है एक सर्टेन स्पीड से। तो इस पे जो फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट होगा वो तो इसे अपोज करेगा, इसके मोशन को अपोज करेगा। बेहतर होता अगर हम कहते हैं रिलेटिव मोशन को अपोज करेगा। इसका रिलेटिव मोशन, इससे क्या समझेंगे हम, जो दो बॉडीज कांटेक्ट में हैं और जहां friction क्रिएट हो रहा है, जिन दो बॉडीज के सरफेसेस के बीच में, उन दो बॉडीज के रिलेटिव मोशन को कंसीडर करना है। तो इस केस में ये एक बॉडी, ये दूसरा बॉडी, तो यहां पर इसका relative motion with respect to नीचे वाला जो सरफेस है वो, तो फिर हम कह सकते हैं ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है रिलेटिवली, इसके रिलेटिवली ये दाहिनी ओर मूव कर रहा है, तो इस पे जो फोर्स एक्ट होगा फ्रिक्शनल फोर्स, ये उसे अपोज करेगा या फिर कहें ये रिड्यूस करने का कोशिश करेगा। ये इस डायरेक्शन में जा रहा, ये तो रुका हुआ है, तो फ्रिक्शनल फोर्स इसे आगे जाने से रोकेगा, कोशिश करेगा रिलेटिव मोशन जो है वो कम हो। तो यहां फ्रिक्शनल फोर्स मान ले एफ के। लेकिन क्या ये ऑब्जेक्ट इस पे कोई भी फोर्स अप्लाई नहीं करेगा, कोई भी फ्रिक्शनल फोर्स अप्लाई नहीं करेगा? बेहतर समझ में आएगा अगर यहां पर आप चक्का लगा दें, व्हील्स लगा दें। आप खुद सोचिए, व्हील्स लगे हुए हैं, यहां पर ये बॉडी है, आपने इसे पुल किया, आप खींच रहे हैं, इसे खींच रहे हैं तो ये भी स्लाइड कर रहा, फ्रिक्शनल फोर्स इस पे एक्ट कर रहा है। जितना इसे स्लाइड करना चाहिए था, friction अगर नहीं होता तो उस रेट से ये स्लाइड नहीं कर पा रहा, थोड़ा कम कर पा रहा। क्यों? क्योंकि friction है। आप ये सोचिए कि क्या ये नीचे वाला नीचे वाला जो अब ये बेस हो गया जिसमें कि अब चक्का लग चुका है, व्हील्स लग चुके हैं, क्या ये मूव नहीं करेगा? आप इसे एक्सपीरियंस करने का कोशिश करें, ये भी मूव कर जाएगा। लेकिन आपने खींचा तो इसे था, तो फिर ये नीचे वाला ऑब्जेक्ट जो है, नीचे वाला जो स्लैब है या फिर कहें जो भी बेस है, वो क्यों मूव कर रहा? वो किस डायरेक्शन में मूव करेगा? आप खुद सोचें किस डायरेक्शन में मूव करेगा। आप अगर इस ब्लॉक को आगे की तरफ खींचेंगे तो फिर ये जो ब्लॉक है ये भी आगे की तरफ आएगा। हाँ, भले ही ये जिस स्पीड से आएगा, हो सकता है ये नीचे वाला जो बेस है वो उस स्पीड से ना आए, हो सकता है, लेकिन इसे खींचा कौन? हमने तो सिर्फ इसे पुल किया था ऊपर वाले को, तो इसे कौन खींचा? नीचे वाले को। नीचे वाले को friction खींच रहा है, क्योंकि friction का जो टेंडेंसी है वो ट्राई करता है रिलेटिव मोशन को रिड्यूस करना। वो कोशिश करता है कि रिलेटिव मोशन घटे या फिर रहे ही ना। तो अब इसके रेस्पेक्ट में अगर आप देखें तो इसका जो मोशन है रिलेटिव मोशन, अगर ये आगे चला जाएगा, अगर ये ब्लॉक आगे चला जाएगा तो इसका रिलेटिव मोशन अपोजिट डायरेक्शन में हो गया ना, तो उसे रोकने के लिए friction उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट करेगा और नीचे वाले बॉडी को friction इस डायरेक्शन में खींचेगा सेम मैग्नीट्यूड से। यही तो फोर्स का मैजिक है। फोर्स हमेशा पेयर में लगता है, तो ये फ्रिक्शनल फोर्स जो है ये भी पेयर में लगेगा। सो ये एफ के, ये अगर इस बॉडी को बाईं ओर खींचेगा तो सेम अमाउंट का या सेम मैग्नीट्यूड का फोर्स इस नीचे वाले बॉडी को उसके ठीक अपोजिट डायरेक्शन में खींचेगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में friction के ही किसी नए कॉन्सेप्ट के साथ। तो तब तक खुश रहें, आबाद रहें और मस्ती के साथ सीखें। Good bye.